क्वेश्चन नंबर वन है, अजमेर के शेख अजमेर के शेख मोइनुद्दीन सूफी का संबंध किस सिलसिले से था? तो ये सिलसिला था चिश्ती से। आंसर होगा बी, चिश्ती से। क्वेश्चन नंबर दो है, पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर के हाथों कौन पराजित हुआ था? तो ये हुआ था इब्राहिम लोदी। क्वेश्चन नंबर तीन है, राजा मान सिंह किस राज्य से संबंध रखते थे? तो राजा मान सिंह जो है आम्बेर या आमेर राज्य से संबंध रखते थे। क्वेश्चन नंबर चार है, नवाब शाइस्ता खान ने फ्रांसीसियों को चंद्रनगर किस वर्ष दिया था? तो चंद्रनगर जो है किस वर्ष दिया था? तो ये दिया था सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर पाँच है, प्रसिद्ध चित्रकार बिशन दास को किस मुगल शासक की छत्र छाया प्राप्त हुई? तो बिशन दास को जो है जहांगीर की छत्र छाया प्राप्त हुई थी। क्वेश्चन नंबर छः है, ईरान के शासक शाह तामस ने हुमायूं को कब शरण दी थी? तो ये शरण दी थी 1544 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर सात है, जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? तो जामा मस्जिद का निर्माण करवाया था शाहजहां ने। क्वेश्चन नंबर आठ है, राजा टोडरमल किस विभाग के प्रमुख थे? तो राजा टोडरमल जो है लगान संबंधी कार्य करते थे, यानी राजस्व विभाग से संबंधित थे। क्वेश्चन नंबर नौ है, रानी दुर्गावती को किसने पराजित किया? तो रानी दुर्गावती को पराजित किए थे अकबर ने। आंसर हो जाएगा बी, अकबर। क्वेश्चन नंबर दस है, तबकाते अकबरी का रचयिता कौन था? तो तबकाते अकबरी का रचयिता था निजामुद्दीन अहमद। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, अकबर के अंतर्गत राजपुताना के किस राज्य ने सबसे पहले मुगल अधीनता स्वीकार की? तो सबसे पहले मुगल अधीनता स्वीकार की थी आम्बेर या आमेर के शासक ने। क्वेश्चन नंबर बारह है, चांद बीबी ने मुगलों के विरुद्ध किस युद्ध की सफलतापूर्वक रक्षा की थी? किस दुर्ग की, सॉरी यहाँ पर दुर्ग है, यानी चांद बीबी ने मुगलों के विरुद्ध किस दुर्ग की सफलतापूर्वक रक्षा की थी? तो वो दुर्ग था अहमदनगर। क्वेश्चन नंबर तेरह है, अमृतसर मंदिर की नींव किसने रखी थी? तो अमृतसर मंदिर की नींव रखी थी गुरु अर्जुन देव, जो सिखों के पांचवें गुरु थे। क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान अबुल फजल का जन्म स्थान है? तो कौन सा स्थान जो है अबुल फजल का जन्म स्थान है? तो वह है नागौर। आंसर होगा बी, नागौर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, अब्दुल हमीद लाहौरी ने किस ग्रंथ की रचना की थी? तो अब्दुल हमीद लाहौरी ने किस ग्रंथ की रचना की थी? तो वो की थी पादशाह नामा की। आंसर हो जाएगा बी, पादशाह नामा की।
क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह के तुलसीदास समकालीन थे? तो ये मुगल बादशाह थे अकबर। आंसर हो जाएगा ए, अकबर के समकालीन थे तुलसीदास। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्नलिखित में से कौन से शासक की सीढ़ियों से गिरकर मृत्यु हो गई थी? तो ये इनकी मृत्यु हो गई थी हुमायूं की। आंसर होगा सी, हुमायूं की। सत्ताईस जनवरी सत्ताईस जनवरी को इनकी मृत्यु हो गई थी पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, शिवाजी ने छुरा मारकर किसकी हत्या की थी? तो शिवाजी ने छुरा मारकर की थी अफजल खान की। आंसर होगा सी, अफजल खान की। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, ताराबाई किसकी पत्नी थी? तो ताराबाई जो है राजा राम की पत्नी थी। क्वेश्चन नंबर बीस है, तीन विश्वविद्यालयों कलकत्ता, मद्रास और बम्बई की स्थापना कब हुई? तो कलकत्ता, मद्रास और बम्बई का स्थापना हुई थी अठारह ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, दयावसान सिद्धांत या डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स को लागू करके सतारा राज्य को ब्रिटिश प्रभुसत्ता में कब शामिल किया गया? तो ये शामिल किया गया अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में, अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर बाईस है, सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में श्रीरंगपट्टनम के पतन के साथ किस राज्य का भाग्य अस्त हो गया? तो ये हुआ था मैसूर राज्य का। क्वेश्चन नंबर तेईस है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट कब पारित किया गया? तो ये पारित किया गया था 1935 में, 2 अगस्त है, 2 अगस्त 1935 में जो है ब्रिटिश संसद में ये पारित किया गया। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट या इसी को भारत अधिनियम, भारत सरकार अधिनियम कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 24 है, डी बोने आर्मी जनरल प्रमुख सेना अध्यक्ष था, किसका था? तो महादजी सिंधिया का। आंसर होगा बी, महादजी सिंधिया का। क्वेश्चन नंबर 25 है, सूरजमल जाट किस राज्य का शासक था? तो ये थे भरतपुर का। क्वेश्चन नंबर 26 है, ड्रेन ऑफ वेल्थ की थ्योरी किसने प्रतिपादित की? तो ड्रेन ऑफ वेल्थ की थ्योरी प्रतिपादित की थी दादा भाई नौरोजी ने। क्वेश्चन नंबर 27 है, प्रसिद्ध काल कोठरी की दुर्घटना कब घटित हुई? तो ये घटित हुई थी 1756 को। अब देखिए काल कोठरी घटना के बारे में, ये 20 जून का आता है, कहीं कहीं 21 जून भी दिया है। तो 20 जून 1756 को घटित थी, कहाँ पर? कलकत्ता में। और इसमें हुआ क्या था, काल कोठरी क्यों कहा जाता है? इसी को ब्लैक ट्रेजरी के नाम से जाना जाता है इंग्लिश में। क्यों इसको काल कोठरी कहा जाता है? क्योंकि अंग्रेजों को जो है 146 अंग्रेज थे, उनको जो है 18 बाई 14 के कमरे में बंद कर दिया गया था। एक कमरा था 18 बाई 14 का, उसमें 146 अंग्रेजों को रात के समय बंद कर दिया गया। जब सुबह निकाला गया तो इसमें से केवल 23 जीवित बचे थे। इसी घटना को जो है काल कोठरी या ब्लैक ट्रेजरी के नाम से जाना जाता है, जो घटना घटी थी 20 जून 1756 को। क्वेश्चन नंबर 28 है, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 29 है, 18वीं शताब्दी में जगत सेठ का किस प्रांत की अर्थव्यवस्था पर नियंत्रण था? तो जगत सेठ का जो है किस प्रांत पर अर्थव्यवस्था का नियंत्रण था? तो ये था बंगाल प्रांत पर। क्वेश्चन नंबर 30 है, पिट्स इंडिया एक्ट कब पारित किया गया? तो पिट्स इंडिया एक्ट पारित किया गया था सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 31 है, रेगुलेटिंग एक्ट के अंतर्गत कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना कब की गई? रेगुलेटिंग एक्ट के तहत तो इसकी स्थापना की गई थी सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 32 है, किस सन में रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा गवर्नर जनरल के पद की शुरुआत की गई? तो ये पद की शुरुआत की गई थी सत्रह सौ तिहत्तर चौहत्तर ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 33 है, पूना में 1905 ईस्वी में सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की? तो पूना में जो है सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी गोपाल कृष्ण गोखले ने। क्वेश्चन नंबर 34 है, रामकृष्ण मिशन के संस्थापक कौन थे? तो रामकृष्ण मिशन के संस्थापक थे स्वामी विवेकानंद। क्वेश्चन नंबर 35 है, अली बंधु निम्नलिखित में से किससे संबंधित हैं? तो अली बंधु जो है खिलाफत आंदोलन से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 36 है, हकीम अजमल खां भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन के अध्यक्ष थे? तो ये अध्यक्ष थे अहमदाबाद के, 1921 में अहमदाबाद जो अधिवेशन हुआ था, था। क्वेश्चन नंबर 37 है, जलियांवाला बाग किस राज्य में स्थित है? तो जलियांवाला बाग जो है पंजाब प्रांत में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 38 है, कस्तूरबा गांधी की मृत्यु जेल में कब हुई थी? तो कस्तूरबा गांधी की मृत्यु जेल में कब हुई थी? तो ये हुई थी 1944 ईस्वी में, 22 जनवरी है। क्वेश्चन नंबर 39 है, बिहार की प्रशंसा करते हुए किस नेता ने कहा था कि यह एक ऐसा प्रांत है जहां असहयोग आंदोलन से संबंधित बहुत अच्छा कार्य हुआ है, यहां के नेता अहिंसा का मर्म समझते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी।
क्वेश्चन नंबर चालीस है, आज़ाद हिंद फौज का गठन किसने किया? तो इसका गठन किए थे नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, इंडियन नेशनल कांग्रेस का तीसरा अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो इंडियन नेशनल कांग्रेस का तीसरा अधिवेशन कहाँ हुआ था? मद्रास में। आंसर होगा बी, मद्रास में। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, 1936 ईस्वी में किसने किसान सभा का पुनर्गठन किया था? तो 1936 में ये पुनर्गठन किए थे सहजानंद ने, स्वामी सहजानंद का पूरा नाम है। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, खुदाई खिदमतगार नामक संस्था के संस्थापक कौन थे? तो इनके संस्थापक थे खान अब्दुल गफ्फार खान। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, अठारह सौ पचासी ईस्वी में इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? तो इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना की थी अठारह सौ पचासी में, वो थे एओ ह्यूम। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, स्वाधीन भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? तो स्वाधीन भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल थे सी राजगोपालचारी या चक्रवर्ती राजगोपालचारी। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, भारत स्वतंत्र भारत गणतंत्र कब बना? तो भारत गणतंत्र कब बना था? 26 जनवरी 1950 को। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, बदरुद्दीन तैयब जी एक जागरूक सदस्य थे। तो बदरुद्दीन तैयब जी एक जागरूक सदस्य थे किसके? इंडियन नेशनल कांग्रेस के। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, चैम्बर ऑफ प्रिंसेप के प्रथम चांसलर कौन थे? चैम्बर ऑफ प्रिंसेज के प्रथम चांसलर कौन थे? तो इनके चांसलर थे महाराजा कर्ण सिंह। आंसर हो जाएगा सी, महाराजा कर्ण सिंह। क्वेश्चन नंबर उनचास है, भारतीय संविधान के निर्माता के रूप में कौन जाना जाता है? तो भारतीय संविधान के निर्माता के रूप में कौन जाना जाता है? तो ये जाने जाते हैं doctor B R Ambedkar. Question number पचास है और अंतिम क्वेश्चन है आज के लिए, बी आर अंबेडकर ने कौन सा धर्म अपनाया था? तो बी आर अंबेडकर जो है बौद्ध मत को मानते थे या बौद्ध धर्म अपनाए थे। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। अगर आप लोगों को इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से जाकर इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।